limits के क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त एक्सपांशन आपकी काफ़ी हेल्प करता है। बाइनोमियल एक्सपांशन से एक फॉर्मूला क्रिएट होता है और उस फॉर्मूले से कई सारे क्वेश्चंस आप बस लिख कर सीधे वैल्यूज पुट करके आंसर ला सकते हैं, पर वो एक्सप्रेशन क्लिक या स्ट्राइक करना चाहिए कि वो कहाँ बन रहा है और कैसे बन रहा है, वो एक्सप्रेशन कैसे बनता है, वो फॉर्मूला कैसे आया और उस पर बेस्ड क्वेश्चंस को कैसे सोचा जाता है। आज ये डिस्कशन हम करेंगे। आपकी IIT-JEE Mains और JEE Advanced Mathematics की आपको तैयारी करवाई जा रही है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक 100% free of cost quality online education देते हैं। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। इस तैयारी में हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री खत्म कर लिया है, अब हम कैलकुलस पर हैं। इसके बाद vectors and three dimensional geometry and then algebra और आखिर में ट्रिग्नोमेट्री के साथ चीज़ें कवर करेंगे। एक स्ट्रक्चर्ड तैयारी है, सारा सिलेबस, पूरा सिलेबस, हर एक चैप्टर, सारे कंसेप्ट, उन्हें एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करना, असाइनमेंट क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए देना और आखिर में JEE Advanced के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व करना उस चैप्टर पर बेस्ड। हर एक कैटेगरी के क्वेश्चन, चाहे वो सिंगल करेक्ट हो, मल्टीपल करेक्ट हो, न्यूमेरिकल आंसर टाइप हो, मैट्रिक्स मैच टाइप हो या लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन हो, हर कैटेगरी, हर वैरायटी को हम केटर करते हैं। आज देखेंगे कि बाइनोमियल एक्सप्रेशन, आई होप आप जानते हैं किस तरीके से बनता है। अगर ये पार्ट आप मिस कर रहे हैं तो घबराइए मत, ये पार्ट हम डिटेल में डिस्कस करेंगे या स्टडी करेंगे जब हम कुछ ऐसा एक्सप्रेशन, मतलब अभी फिलहाल मैं उसे लिख देता हूँ, let's say a plus b to the power what n, है ना। इस एक्सप्रेशन को हम जब बाइनोमियल थ्योरम पढ़ेंगे जब सीखेंगे कि ये कैसे बनता है, फिर हम ए और बी को कुछ अलग अलग केसेस में, जैसे ए माइनस बी फिर वन प्लस ए, ऐसे हर एक केस को एक्सप्लोर करेंगे और उन केसेस में से ही one of the cases is one plus x to the power n को आप कुछ ऐसा लिखता हुआ पाते हैं। ये क्या लिखा हुआ है मैं ज़रा इस बात को आपको समझा दूं और यहीं से सारी बातें शुरू होंगी। अगर मेरे पास लिखा हुआ है one plus x to the power n तो हो जाता है one plus n x. Technically ये है n x upon one factorial, है ना। फिर आपके पास आता है, मतलब ये टेक्निकली वो n C two n C three और उन सबसे बनते हैं, पर मैं उसका डायरेक्ट एक्सपांडेड वर्जन आपके सामने लिख रहा हूँ। अगली जो टर्म आती है वो होती है आपकी n, n minus one upon कितना, टू फैक्टोरियल टाइम्स यहाँ पर जो आप ले रहे हैं उसी को x की पावर में आप ले लीजिए। क्या ये बातें आपको समझ आ रही, कैसे ये चीज़ें बन रही हैं। सिमिलरली अब एक्सपांड होता जाएगा, है ना। जैसे अभी ये दो टर्म्स है तो एन और एन माइनस वन, अब आप तीन टर्म्स पे जाइए तो एन, एन से एक छोटी टर्म, एन से एक और छोटी टर्म, और आप तीन टर्म्स तक आए हो तो डिनोमिनेटर में थ्री फैक्टोरियल। ऐसा क्यों लिख रहे हैं, पूरी कहानी आपको क्लियर होगी। और वही थ्री जो फैक्टोरियल है वही क्यूब है। इस तरीके से ये चलता चला जाता है और ऐसे होता चला जाता है one plus x to the power n का एक्सपांशन। सर ऐसा ही क्यों है, ऐसा कैसे लिख रहे हैं, मेरा यकीन करिए एल्जेब्रा शुरू होने दीजिए, बाइनोमियल थ्योरम हम पढ़ेंगे और ये बहुत आसानी से आपको दिखेगा कि इतनी सी ये बात थी। बिल्कुल हाँ, इसमें उनका क्या कहना है? इसमें मेरा आपसे कहना है कि सोच के देखो, एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन जो वो आपसे कह रहे हैं कि अगर आपके पास दो कंडीशंस हम अप्लाई करें, कैसी? देखो, जब x आपका काफ़ी छोटा एक वैल्यू हो, जो आप ये वैल्यू लिख रहे हो ये काफ़ी एक छोटा value, let's say this is approaching towards what zero, है ना, तो क्या हम इसकी हायर पावर्स को इग्नोर कर सकते हैं? ध्यान से सुनना, इट डिपेंड्स, समझो बात को। जैसे कि अगर यहाँ पर अगर मैं लिखूँ आपके सामने one plus x to the power n, है ना, और इसमें कोई मुझसे कहे कि x जो है सर आपका ज़ीरो को अप्रोच करे, इस कंडीशन को ध्यान रखिएगा, ये काफ़ी क्रूशियल स्टेटमेंट है कि ये जो पार्ट है ये ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है। अब आप सब टर्म्स में देखो, ये तो लिखा हुआ है वन प्लस एन एक्स, बिल्कुल लिखा रहने दीजिए सर, लेकिन आप आगे वाली टर्म्स को देखो ना, जब x ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है तो ज़ीरो की पावर टू बहुत और छोटा, ये और बहुत छोटा, तो शैल आई से एक बहुत छोटी टर्म में किसी को भी मल्टीप्लाई करें तो वो और छोटा ही होना है। तो टेक्निकली मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि ये सब टर्म्स आपको ज़ीरो की तरफ अप्रोच करवाएंगे, यानी सब आपका ज़ीरो की तरफ बढ़ रहा होगा। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? यानी मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि one plus x to the power n को आप वन प्लस एन एक्स लिख सकते हैं। ये थोड़ा आइडिया आपको डाइजेस्ट हो रहा है। जब आप ऐसा लिख पा रहे हैं तो इसी बात से अब हमारा पूरा कंक्लूजन निकल कर आ रहा है इस एक एक्सप्रेशन को लेकर कि अगर मुझे कोई पूछे x to the power n minus a to the power n upon x minus a को, क्या मैं यहाँ पर इसकी हेल्प से कुछ सोच सकता हूँ, कुछ कह सकता हूँ, कुछ लिख सकता हूँ? कोशिश की जा सकती है। ध्यान से देखिएगा, इस वाले एक्सप्रेशन को अब हम वर्कआउट करेंगे इसी आइडिया से, इसी थॉट से। आई होप यहाँ तक तो कोई परेशानी नहीं है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, गौर से सुनिएगा। जैसे अगर मैं आपके सामने लिख कर दे दूँ, मैं इसी से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, गौर से सुन लीजिएगा। जैसे कि एक एक्सप्रेशन हमारे पास आता है जो कई बार आपको बन रहा होगा, इस पर बेस्ड कई बार क्वेश्चंस बनेंगे, तो ध्यान से देखना। कंडीशन है कि x a को अप्रोच करे तो x to the power n minus a to the power n upon x minus a को अगर मैं, अगर मैं, अगर मैं एक छोटा सा काम कर लेता हूं कि मैं x को a प्लस एच से रिप्लेस कर दूं, अगर मैं <clears throat> जब x a को अप्रोच कर रहे हैं तो h अब जीरो को अप्रोच करेगा, तो जब x को मैंने a प्लस एच से रिप्लेस किया तो शैल आई से कुछ ऐसा एक एक्सप्रेशन बन जा रहा है। What we do next is कि सर यहाँ से मैं a to the power n और a to the power n common ले लेता हूँ, तो a to the power n common लिया तो ये बन जाता है one plus h upon a और ये माइनस वन। अब गौर से सुनिएगा, यहाँ पर जब आपने x को a प्लस एच से रिप्लेस किया तो आपके पास a से a cancel, so in the denominator you are left with h. Pay attention very carefully everyone. One plus h upon a to the power n. अब h अपॉन ए, गौर से देखो आप, h जीरो को अप्रोच कर रहा है तो h अपॉन ए भी जीरो को अप्रोच करेगा, तो ये one plus something very small raise to the power n है। तो अगेन हायर टर्म्स को, हायर पावर वाली टर्म्स को मैं निग्लेक्ट कर दूंगा, उसे इग्नोर कर दूंगा। What am I going to be left with? One plus n h upon a, one plus n h upon a, minus one already है, a to the power n already है। अब गौर से सुनना काम की बात, a to the power n को I bring to the front, इस वन से वन कैंसिल और इस h को ध्यान से देखना आप, इस h को इस h ने कैंसिल किया, सो यहाँ पे बच रहा है n अपॉन a।
A to the power n into n upon a, a अगर न्यूमरेटर में आए तो a to the power n minus one. तो शैल आई से ये जो एक्सप्रेशन आपको लिख कर दिया जा रहा है, क्या गौर से सुनना, कंडीशन क्या है, अगर x a को अप्रोच करे तब x to the power n minus a to the power n upon x minus a आपका क्या निकल कर आएगा, आपका एक्सप्रेशन होगा n a to the power n minus one. I hope आपको दिख रहा है n times a to the power n minus one. पर क्या मुझे सीधे सीधे ऐसे ही क्वेश्चन दे दिए जाएंगे? बिल्कुल नहीं। आपको ऐसा दिखेगा नहीं कि ऐसा है, आपको ऐसा कुछ क्रिएट करना पड़ेगा, ऐसे किसी सिनेरियो तक, ऐसे ऐसे एक लेवल तक, ऐसे फेज तक आना होगा ताकि आप फाइनली इसे अप्लाई कर पाएँ। पर ऐसे केसेस बनते हुए दिखेंगे कि हाँ शायद ऐसा कुछ बन जाए, और जैसे ही कुछ ऐसा क्रिएट होगा मैं ज़्यादा दिमाग नहीं लगाऊंगा, मैं सीधे इसे इसमें कन्वर्ट करूंगा। पर इस केस को बस महज आप याद मत रखें, आपको ये बात भी जहन में रखनी है कि ये तब लगेगा जब आपका x जो है वो a को अप्रोच करे। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, तभी जाकर ये सारी बातें हो रही हैं, है ना। ये बात बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए जान लेना, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है, है ना, कि ये कंडीशन एक क्रूशियल कंडीशन है। यहाँ पर यहाँ से आगे बढ़ते हैं और यही कंडीशन उसने यहाँ पर लिखकर आपको समझाने की कोशिश की है। एंड I would say कि सर एक क्वेश्चन से थोड़ी क्लैरिटी लेते हैं। इस क्वेश्चन का क्या मतलब है, ज़रा गौर से देखो कि आपको नहीं दिख रहा कि सर इस क्वेश्चन में अगर मैं चीज़ों को थोड़ा सा रीअरेंज करूं, ये लिखा हुआ है अंडर रूट एक्स, क्या अंडर रूट एक्स को एक्स की पावर वन बाई टू लिखूं तो चलेगा? अभी लिखा है under root of under root of x, तो एक्स की पावर वन बाई टू की पावर वन बाई टू, तो शैल आई से जब पावर्स की पावर हो तो वो पावर्स मल्टीप्लाई हो जाती हैं, तो ये हो जाएगा एक्स की पावर वन बाई फोर, है ना, one by two one by two one by two, तो ये हो जाने वाला है कितना, x to the power one by eight, है ना, और ये कितना है one by two one by two one by two one by two, तो वन बाई टू कितना फोर टाइम्स, तो two into two into two four times कितना हो जाएगा। आई होप आपको पैटर्न दिख रहा है कितना, वन बाई सिक्सटीन। और क्या ये माइनस फोर को मैं थोड़ा तरीके से लिखना चाहूँ तो अभी फिलहाल तो let's keep it as minus four, और डिनोमिनेटर में मुझे क्या दिख रहा है अभी, डिनोमिनेटर में हमें दिख रहा है एक्स माइनस वन। और गौर से देखना, आपको स्ट्राइक करेगा कि इस क्वेश्चन को हम कैसे सोचेंगे। अब कहने को कोई स्टूडेंट बस इसे देख कर ही क्विट कर देगा, पर मेरा कहना है अगर आप थोड़ा पेशेंस के साथ चीज़ों को देखें तो आपको कुछ तो स्ट्राइक करेगा। कैसे स्ट्राइक करेगा सर, गौर से देखो भाई, सिंपल सा एक्सप्रेशन है। इस माइनस फोर को मैं चार टुकड़ों में बांटता हूँ, minus one minus one minus one minus one. तो पहला माइनस वन यहाँ लेकर आया तो ये क्या बन गया, x to the power one by two minus one, और एक्स माइनस वन को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हर एक अलग इंडिविजुअल एंटिटी को, तो ये बन गया आपका एक्स माइनस वन। फिर इस x की पावर वन बाई फोर को एक माइनस वन दिया, तो यहाँ पर मैंने x की पावर वन बाई फोर को एक माइनस वन दिया, और डिनोमिनेटर में यहाँ पर फिर क्या लिखा हुआ है, x minus one. I hope अब आपको स्ट्राइक कर रहा है कि हम कहाँ आपको चीज़ें लेकर जा रहे हैं। ऐसे ही x की power one by eight minus one upon of course x minus one, और इसी तरीके से एक और टर्म क्या दिखेगी आपकी, x की power one by sixteen minus one upon x minus one. और क्या आप मेरी हेल्प करेंगे ये बात जानने में कि लिमिट क्या लग रही है? अब गौर से सुनना, लिमिट जो है आपकी x किसे अप्रोच कर रहा है, वन को, है ना। यही लिमिट सब जगह लग रही है और ऐसा बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको वो फॉर्मूला दिखाना चाह रहा हूँ जो यहाँ पर लग रहा है, ताकि आपको इस फॉर्मूले से आप यूज टू हो जाएं, कंफर्टेबल हो जाएं और इससे अकस्टम्ड होकर क्वेश्चन सोचना, क्रैक करना सीख पाएँ। देखो भाई, X to the power a minus a to the power a. I hope मैं वन की पावर वन बाई टू लिखूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन की पावर वन बाई फोर लिख दूँ या वन की पावर वन बाई एट लिख दूँ या वन की पावर वन बाई सिक्सटीन लिख दूँ तो भी कोई समस्या नहीं है। अब आप इस बात को ध्यान से देखो, x की पावर a माइनस ए की पावर, मतलब सॉरी, x की पावर n माइनस ए की power n upon x minus a, और क्या x a को अप्रोच कर रहा है? आई होप यही सिनेरियो सब जगह बन रहा है। और इसका फॉर्मूला जस्ट अभी हमने देखा, आई होप आपको ये फॉर्मूला याद है जो जस्ट अभी हमने देखा है। क्या है भाई फॉर्मूला? फॉर्मूला ये है भाई कि x की power n minus a to the power n upon x minus a. कब? जब आपका x a को अप्रोच करे, है ना, तब आप इसे लिखते हैं n a to the power n minus one. तो देखो ध्यान से, बहुत काम की बात है। यहाँ पर n क्या है, देखो ध्यान से देखना है, यहाँ पर n जो है आपका वो है वन बाई टू। तो यहाँ पर पहले तो क्या मिल रहा है आपको वन बाई टू। अच्छा, वन बाई टू के साथ a क्या है सर? A है वन, और वन की पावर कुछ भी लिखूंगा तो वो वन ही रहने वाला है, so I am not going to write that. Next one by four, अगला वन बाई एट, अगला वन बाई सिक्सटीन। तो शैल आई से जो टर्म्स है मेरी एडिशन में क्या मिल रही होंगी भाई? पहले मिला वन बाई टू, फिर आपको मिलेगा वन बाई फोर, फिर आपको मिलेगा वन बाई एट, और फिर आपको क्या मिलेगा one by sixteen. Are you all with me so far? कोई डाउट तो नहीं? एक छोटा सा काम मेरे बस मन में आ रहा है सर, पूरे एक्सप्रेशन को अगर सिंप्लीफाई करना है ना तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई और सिक्सटीन से डिवाइड कर देते हैं। तो सिक्सटीन से डिवाइड किया और यहाँ पर सब जगह मैंने सिक्सटीन से मल्टीप्लाई किया। आई होप आपको दिख रहा है। तो ये हो जा रहा है एट, है ना, ये हो जा रहा है फोर, ये हो जा रहा है टू और ये हो जा रहा है वन, है ना। और इसके डिनोमिनेटर में तो क्या आना तय है सिक्सटीन। गौर से देखिएगा, आठ और चार बारह और दो चौदह और एक पंद्रह, तो ये कितना आ रहा है भाई? आई होप मैंने सही लिखा है। ये टेक्निकली कितना आ जा रहा है? ये आता है आपका फिफ्टीन बाई सिक्सटीन। मेरा बस आपसे कहना है कि जब हमने इसे सॉल्व किया तो हमने कैसे इसे ब्रेक किया, कैसे इसे अलग अलग करके देखा और कैसे इस क्वेश्चन को समझा, क्या हर एक स्टेप को लेकर आप सॉर्टेड हैं? यहाँ तक तो कोई आपत्ति नहीं। थोड़ी और क्लैरिटी लेते हैं कुछ और क्वेश्चंस के साथ, but I hope you are comfortable with this thought कि x to the power n minus a to the power n upon x minus a, जब x a को अप्रोच करें तो सीधे सीधे फॉर्मूला बनता है n a times a to the power n times a, मतलब n into a to the power n minus one. कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इस फॉर्मूले में। एक और क्वेश्चन देखते हैं और, और क्लैरिटी लेते हैं कि इसमें हम चीज़ें कैसे अप्लाई करेंगे। पहली बात तो एग्जाम में लिख कर नहीं आएगा कि इसमें आपको लिमिट का कौन सा कंसेप्ट अप्लाई करना है, तो मुझे बैठकर थोड़ा जूझना पड़ेगा, थोड़ा मुझे उलझना पड़ेगा। देखो अभी ना इन क्लासेस के साथ आपको एडवांटेज ये है कि हम टॉपिक पहले रिवील कर देते हैं, फिर वो कंसेप्ट आपको पढ़ा देते हैं, फिर उस पर बेस्ड एग्जाम्पल्स करवा रहे होते हैं। जब आप एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस करें या जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस करें या कभी भी कोई मॉक आप दे तो आपको ये रियलाइज होगा कि सर मुझे तो कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन उठा के दे दिया, तो मुझे बस ये पता चलेगा कि लिमिट का क्वेश्चन है। और अभी कुछ ही चैप्टर्स के बाद तो मैं ये भी दिखाऊंगा कि लिखा हुआ होगा लिमिट और आप कर रहे होंगे डेफिनेट इंटीग्रेशन, मतलब कुछ भी हो रहा होगा। मैथ्स इतनी खूबसूरती से आपके दिमाग के साथ खेलेगी ना कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये क्वेश्चन कहाँ से कहाँ जा रहा है और क्या-क्या यूज़ हो जा रहा है। तो अगर आप बहुत स्मार्टली अगर इस एग्जाम के साथ खेलना चाह रहे हैं, मतलब अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत बहुत ज़्यादा ओवर स्मार्टली सोचें कि नहीं सर मैं तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर लेता हूँ, बाकी चीज़ें एडजस्ट हो जाएंगी, तो शायद आप थोड़ी सी बेवकूफ़ी कर रहे हैं।
ये एग्ज़ाम ऐसी है ही नहीं कि आप कोई कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर लें और एक अच्छा स्कोर ले, ना ही IIT-JEE Mains और ना ही जेईई एडवांस में। अगर आप एक सच में यकीनन तौर पर एक अच्छी रैंक, एक अच्छा परसेंटाइल या एक अच्छा स्कोर चाहते हैं तो आपको हर एक चैप्टर के हर एक कंसेप्ट को, माइंड एवरीवन, हर एक कंसेप्ट को डिटेल में पढ़ना होगा। मतलब विड्थ तो एक्सप्लोर करनी है, डेप्थ में भी जाना है। जैसे इस क्वेश्चन को अगर मैं समझाने की कोशिश करूं तो सर यहाँ पर आप ये कैसे जस्टिफाई करोगे कि आपका यही फार्मूला वापस लग रहा है। मैं सबसे पहले तो ना थोड़ी सी प्रॉब्लम्स को फिक्स कर लेना चाह रहा हूँ, थोड़ा चीज़ों को रीराइट करना चाह रहा हूँ। जैसे कि मुझे ना यहाँ पर ये, ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं, तो आइडिया ये होगा कि जो x जब 2 को अप्रोच कर रहा है तो इसको थोड़ा रीराइट करने की कोशिश करते हैं। ध्यान से देखना, जैसे हमारा जब उस केस में x a को अप्रोच करता था तो हम क्या कर लेते थे, हम you know वो अपना जो एक्सप्रेशन है उसमें इस, इस वेरिएबल को यहाँ पर इसे ऐसे एडजस्ट करते थे कि इस x को किसी और वैल्यू से रिप्लेस करते थे और वो वैल्यू ज़ीरो को अप्रोच करे, उससे शायद इसमें कुछ फ़ायदा हो जाए। गौर से सुनिएगा, मैं जो आपसे कहना चाह रहा हूँ वो ये कि अगर मैं थोड़ी देर के लिए आपसे ये कहूँ कि x को, ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं h प्लस टू से रिप्लेस करूँ, सही लिख रहा हूँ क्या, x को अगर मैं h प्लस टू से रिप्लेस करूँ, बिल्कुल सही बात है, है ना। ऐसा क्यों किया, गौर से सुनना। तो उस केस में ध्यान से देखना, h को मैं क्या लिख रहा हूँ, मैं h को लिख रहा हूँ बेसिकली x माइनस टू से रिप्लेस कर रहा हूँ। अगर आपको मैं एक और बात कहना चाहूँ, ऐसा क्यों किया, क्योंकि जब x आपका 2 को अप्रोच करेगा तो 2 माइनस टू h किसे अप्रोच करेगा, ज़ीरो को। I hope you are realising कि जब जब है ना, जब आपका x किसे अप्रोच कर रहा है 2 को, तो h आपका किसे अप्रोच करेगा, ज़ीरो को। तो टेक्निकली इस क्वेश्चन को मैं एक नए वेरिएबल पर शिफ्ट कर रहा हूँ, है ना, h पर। तो यही क्वेश्चन अब मेरे लिए क्या बन जाएगा, उसे समझना ध्यान से। ये क्वेश्चन अब हमारे लिए बनेगा, पहली बात तो x जब 2 को अप्रोच कर रहा है तो h ज़ीरो को, तो ये क्वेश्चन है लिमिट h अप्रोचेस कितना, ज़ीरो। यहाँ पर x को रिप्लेस किया h प्लस टू से, तो h plus two plus seven that is कितना, h प्लस नाइन। तो न्यूमरेटर में यहाँ पर क्या मिल रहा है, h प्लस नाइन माइनस, यहाँ पर देखो ये बन रहा है टू टाइम्स एक्स, तो टू एच प्लस फोर है ना, तो ये कितना बन जाएगा, three times under root over है ना, two h plus four minus three. I hope I can write it as one. Are you all with me? कोई परेशानी इस बात से? अब क्या डिनोमिनेटर को देखते हैं ध्यान से, है ना, ये पार्ट आई होप आप सबको समझ आ रहा है। डिनोमिनेटर को अगर ध्यान से देखा तो फिर वही बात, x को रिप्लेस किया h प्लस टू से, तो h plus two plus six, h plus eight, but ये क्यूब रूट है, है ना। So here we are dealing with what, cube root. तो this is the cube root, और क्यूब रूट में आपके पास क्या है, h प्लस एट है ना, तो मैं इसे रिप्लेस कर रहा हूँ h प्लस एट से। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम देखें तो ये है टू टाइम्स है ना, क्यूब रूट ऑफ व्हाट, ध्यान से देखिएगा, थ्री एक्स माइनस फाइव, तो ये कितना हो जाएगा, three h plus six, six minus five one, तो this is going to be three h plus one. पहले तो मुझे ऑनेस्टली आप ये बताइए कि इसको जब हमने ऐसा रिप्लेस किया, इस तरीके से रीराइट किया, तो कोई परेशानी?
ऐसा करने का कारण क्या रहा? H को ज़ीरो की अप्रोच तरफ अप्रोच करवा के, x को टू को अप्रोच करवाने से हटा के आपने क्या अक्वायर किया, आपने क्या अचीव किया? सर ये थॉट थोड़ा सा हमारे लिए एम्बिगुअस है। मेरा कहना है वाजिब सी बात है, जाहिर सी बात है, पर आप इसे ऐसे सोचो कि अगर मैं यहाँ पर अब चीज़ें सोचना चाहूँ तो सबसे पहले गौर से देखो, अगर मैं h को अब ज़ीरो से रिप्लेस करता हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है? यहाँ भी मिलता, पर यहाँ देखो जैसे ही h को ज़ीरो से रिप्लेस किया, ज़ीरो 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 ज़ीरो, गौर से सुनना, यहाँ ज़ीरो लगाए तो अंडर रूट नाइन, बहुत बढ़िया, यहाँ ज़ीरो लगाए तो वन, है ना, वन का under root one, under root nine three, three minus three zero, तो न्यूमरेटर तो ज़ीरो है, बहुत बढ़िया। डिनोमिनेटर में रखा तो under root eight, sorry cube root of eight, eight का क्यूब रूट टू, यहाँ पर जब ज़ीरो रखा तो वन, वन का क्यूब रूट वन, तो टू माइनस टू ज़ीरो। तो शैल आई से मेरे लिए ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म का एक क्वेश्चन है। मेरे लिए किस फॉर्म का एक क्वेश्चन है सर? मेरे लिए ये एक ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म का सवाल है। तो एक थॉट, एक तरीका किसी भी स्टूडेंट के दिमाग में आना वाजिब है कि सर क्यों ना हम लॉपिटल रूल लगाएं, और आप बिल्कुल सही हैं, कोई गड़बड़ नहीं है। आप लॉपिटल लगाएं, न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट कर दें, डिनोमिनेटर को थोड़ा सा चेन रूल लगना है और चीज़ें थोड़ी सी शफल होंगी, और बेशक इसे लॉपिटल से किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि ये ज़ीरो बाय ज़ीरो या इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म बन रही है और इसमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक और तरीके से मैं सोचने को कहूँ कि लॉपिटल के बजाय क्या रैशनलाइजेशन सोच लिया जाए। पर रैशनलाइजेशन अगर मैं लगाऊं तो डिनोमिनेटर तो वर्कआउट करा जा सकता है, जैसे कि अगर डिनोमिनेटर के बेसिस पर रैशनलाइज करूँ तो, पर न्यूमरेटर में सर आपको नहीं लगता और परेशानियां खड़ी हो जाएंगी, हम और इश्यूज क्रिएट कर लेंगे? बिल्कुल कर लेंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, चीज़ें थोड़ी सी रीराइट करता हूँ। कैसे? मैं यहाँ से न्यूमरेटर में से एच कॉमन लेता हूँ। अगर आपको परेशानी है तो ये अंडर रूट हटा के ना मैं इसकी पावर वन बाई टू लिखता हूँ ताकि आपको चीज़ें दिखेंगी, है ना। ये अंडर रूट अगर मैंने हटाया तो ये टेक्निकली लिखा है एच बाई नाइन की पावर वन बाई टू। अब आपको स्ट्राइक करेगा कि मैं आपको कहाँ ले जाना चाह रहा हूँ। ऐसे ही यहाँ क्यूब रूट लिखा हुआ है तो एच बाई एट की पावर ये टेक्निकली क्या लिखी हुई है, ये लिखी हुई है, मैं यहाँ पर वापस से लिख दूंगा h by h plus eight, h by eight नहीं, एच प्लस एट की पावर कितनी थी वन बाई थ्री, और यहाँ पर थ्री एच प्लस वन, है ना। ये कितना लिखा हुआ भाई, ये लिखा हुआ है थ्री एच प्लस वन, ये आपका लिखा हुआ है थ्री एच प्लस वन की पावर कितनी वन बाई। अगला थॉट जो दिमाग में आ रहा है वो ये कि सर देखो यहाँ पे थ्री और यहाँ पे टू दिख रहा है, गौर से सुनना, क्या यहाँ से भी और यहाँ से भी कुछ कॉमन लिया जा सकता है? ऐसा क्यों? बस इस बात को समझो, क्योंकि ये जो पावर्स है ना ये बहुत खूबसूरत सी पावर्स हैं, ये आपकी हेल्प करेंगी। अगर हमने वो एक्सपांशन की जो बात की थी, अगर वो आपको याद है तो इस क्वेश्चन में ज़रा ध्यान से सुनिएगा। एक काम करते हैं, मैं बस आपसे पहले तो कहता हूँ यहाँ से नाइन और यहाँ से एट कॉमन लो, गौर से सुनो। जब आप नाइन कॉमन लोगे तो नाइन की पावर वन बाई टू बाहर आएगा थ्री, यहाँ पर एक थ्री, यहाँ पर एक थ्री, तो ओवरऑल एक थ्री। सिमिलरली जब यहाँ से एट कॉमन लेंगे तो बाहर आएगा एट का क्यूब रूट यानी कितना टू, तो यहाँ से टू और यहाँ से टू कॉमन, तो टेक्निकली थ्री बाई टू आपका बाहर आना है, जिसे मैं अलग से लिख लेता हूँ कितना थ्री बाई टू। अब जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं वो है x approach, I am really sorry x नहीं, एच अप्रोचेस कितना जीरो। अब यहाँ पर क्या मिलेगा वो समझना, यहाँ मिलेगा जब आपने थ्री कॉमन लिया तो ये बनेगा एच, है ना, सुनना, आपने कॉमन लिया था नाइन, तो नाइन कॉमन लिया तो नाइन को मैं लिख दे रहा हूँ कितना वन, क्योंकि ये वन हो जा रहा है, और इसको मैं लिख रहा हूँ कितना एच अपॉन नाइन, तो यहाँ पर ये कितना बन रहा है h upon nine raise to the power one by two minus three जा चुका है, यहाँ से आपने कितना कॉमन लिया, कुछ नहीं लिया, तो ये एज इट इज़ है, इसे मैं लिख ले रहा हूँ वन प्लस कितना two h to the power one by two. यहाँ से क्यों नहीं लिया, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी एक वन है, यहाँ मुझे वन बनाना था, और ऐसा क्यों करना है, बस आपको अभी दो सेकंड में रियलाइज होंगी चीज़ें। इधर एट कॉमन लिया है ना, तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है वन प्लस कितना h upon eight whole expression raise to the power what one by three minus, यहाँ पर देखिएगा टू बाहर जा चुका है, ये आपका एज इट इज़ है, थ्री एच प्लस वन को मैं लिख लेता हूँ वन प्लस कितना three h x raise to the power one by three. कोई परेशानी क्यों किया ऐसा, मैं बस एक छोटी सी बात कहना चाह रहा हूँ। ये लिखा है one plus something, one plus something, one plus something, one plus something, इन सारे समथिंग को देखो, <clears throat> h upon nine, h is approaching zero, h is approaching zero, h h, यानी कि मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ ये वैल्यू सिग्निफिकेंटली काफ़ी छोटी है। इसका क्या मतलब, आप फिर से गौर से सुनिए। अगर मुझे कभी भी कहीं दिखता है वन प्लस कुछ भी, let's call it x for a while to the power n, जहाँ पे मुझे ये पता चल रहा है कि x जो है आपका जीरो को अप्रोच कर रहा है, तो इस एक्सप्रेशन को मैं क्या लिख सकता हूँ, इस एक्सप्रेशन को मैं लिख सकता हूँ वन प्लस एन एक्स, क्योंकि मैं हायर पावर्स इसकी रिजेक्ट कर दूंगा, जो भी एक्स की हायर पावर्स होंगी। क्या ये बात आपको नजर आ रही है? ये काफ़ी क्रूशियल रिजल्ट है, याद रखिएगा, आपको बहुत जगह काम आएगा कि वन प्लस एक्स की पावर एन, जब आपका एक्स काफ़ी छोटी वैल्यू हो, आप वन प्लस एन एक्स से रिप्लेस कर सकते हो। वही बात अगर यहाँ पर देखी जाए तो one plus h by nine की power one by two will be written as one plus one by two into h by nine. क्या अब आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो यहीं से मैं शुरू करूंगा, गौर से सुनिएगा। पहले थ्री बाई टू तो बाहर है ही आपका, लिमिट जो आप अप्लाई कर रहे हो एच अप्रोचेस जीरो वो भी है न्यूमरेटर में। इस पार्ट को हम क्या लिखेंगे, one plus one by two into h by nine, है ना। तो कितना होगा, पहले ही लिखा होगा one plus one by two into h by nine, तो टेक्निकली उसे मैं क्या लिख सकता हूँ, एच बाई एटीन, सही लिख रहा हूँ। फिर देखिएगा ध्यान से, अगला जो टर्म आ रहा है वो कितना आ रहा है, माइनस साइन हम लगाएंगे पर one plus one by two into two h, तो टू से टू कैंसिल, तो ये बचेगा एच, और वो क्या बचेगा, माइनस वन माइनस एच। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पर मैं लिखूंगा माइनस वन माइनस एच। क्या कुछ दिखने लगा है आपको? आई होप आपको कुछ तो नज़र आ रहा है। सिमिलरली डिनोमिनेटर में वन प्लस एन एक्स यानी one by three into h by eight, यानी एच बाई एट का ट्रिपल कितना होता है, ट्वेंटी फोर, है ना। तो कितना आ जाएगा, one plus h upon twenty four minus, गौर से देखिए यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो फिर वही बात, इस थ्री से ये थ्री कैंसिल, तो मुझे क्या मिलेगा, one plus h, negative sign के कारण माइनस वन माइनस एच, तो यहाँ पर मुझे मिलेगा माइनस वन माइनस एच। अब एक छोटा सा ओपिनियन मुझे आपका चाहिए था, गौर से सुनिएगा। क्या आपको ये दिख रहा है, थ्री बाई टू को तो सर कुछ मत करो, एज इट इज़ रखो, लिमिट है ना, h approaches zero. देखो ध्यान से, ये वन कैंसल्स दिस वन, ये वन कैंसल्स दिस वन। और एक और ख़ास बात अगर आप देख पा रहे हो, यहाँ से और यहाँ से एच कॉमन ले लिया और यहाँ से भी यहाँ से भी एच कॉमन ले लिया, तो न्यूमरेटर में जो मेरे पास बचेगा वो होगा one by eighteen minus one divided by denominator में जो बचेगा वो कितना होगा one by twenty four minus one. Do you all realise ऐसा क्यों हो रहा है? And I hope you all are agreeing कि ऐसा करने का क्या कारण है। कोई परेशानी? यहाँ से मेरा कहना है इसका कोई पॉइंट ही नहीं रहा, ये लिमिट पर बेस्ड क्वेश्चन ही नहीं रहा सर। यहाँ पर तो लिमिट एच अप्रोचेस ज़ीरो हो गया है, और अगर ऐसा हुआ है तो इस क्वेश्चन में अब बस मुझे न्यूमेरिकल पार्ट सॉल्व करना है। तो थ्री बाई टू तो एज इट इज़ है, इसे मत टच करो। बचा हुआ हिस्सा ये कितना हो जाएगा, ध्यान से देखना, one by eighteen minus one, तो one minus eighteen upon eighteen, one minus eighteen कितना होगा सर, ये होगा माइनस सेवनटीन, है ना। सिमिलरली मैं इस एटीन से डील कर रहा हूँ, थोड़ा रुकिएगा ज़रा। One minus twenty four, one minus twenty four कितना, माइनस ट्वेंटी थ्री, ये हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी थ्री। और क्या, और दूसरी ज़रूरी चीज़ अपॉन में कितना, ट्वेंटी फोर। अब इसका ट्वेंटी फोर टेक्निकली न्यूमरेटर में आ जाएगा और इसका जो एटीन है वो यहाँ डिनोमिनेटर में आ जाएगा। यहाँ तक कोई परेशानी, ज़रा देखिएगा ध्यान से। अब क्या, अब अगर मैं पूछूँ आपसे तो सिक्स का ट्रिपल है ना, और सिक्स का फोर टाइम्स, I think three से ये थ्री कैंसिल और टू का ये टू टाइम्स, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई। नेगेटिव नेगेटिव, ये वाला पार्ट भी पॉजिटिव, तो अगर मैं देख पाऊँ तो सेवनटीन का डबल कितना होता है, thirty four, so this should be thirty four upon twenty three and that in my opinion should be the correct answer. क्या ये पूरा पार्ट कि हमने इसे कैसे सोचा, कैसे बाइनोमियल एक्सपांशन पर लेकर गए और कैसे इस क्वेश्चन को वर्कआउट किया, हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप क्लियर है। विद दैट अब अगले सवाल की तरफ आते हैं, फिर वही बातें, फिर वही चीज़ें कि कैसे हम करेंगे, पर यहाँ तक तो क्लियर है कि लिमिट पर यह क्वेश्चन रहा ही नहीं। ये क्वेश्चन एक्चुअली बाइनोमियल एक्सपांशन का था, अगर आप चीज़ें ठीक से देख पाते तो। सर मुझे नहीं समझ आता है, मुझे ये सब नहीं सोचते बनता है, तो मैं कहूँगा क्या मैं यहाँ पर अपनी बाइनोमियल वाली थॉट लगाने के बजाय जो हमने अभी सीखा, मैं यहीं पर लॉपिटल लगा सकता था, वैसे भी कर सकते थे, कुछ नहीं भी करता। विद दैट अब मैं अगर आगे बढ़ता हूँ अगले सवाल की तरफ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है ज़रा देखिएगा। अगला सवाल जो हमारा निकल कर आता है कुछ ऐसे, फिर वही बात, इस बार उसने क्या किया, इस बार उसने इस लिमिट की वैल्यू दे दी है और वो पूछ रहा है ए और बी की वैल्यू। क्या आपको याद है ऐसे क्वेश्चंस हमने किए हैं जब मुझे लिमिट की वैल्यू दे दी जाए और एक्चुअली अब मुझे लिमिट नहीं सॉल्व करना है, मुझे इसे टेक्निकली सोचना है कि इसमें क्वेश्चन कैसे वर्कआउट किया उसने और उसने कैसे सोचकर इसे ऐसा लिखा ताकि ये वन बाई थ्री आ गया। मेरा कहना है ज़रा इसे रीराइट करो, इसे रीस्ट्रक्चर करो। कहना है by some means get rid of this one by three जो पावर में लिखा हुआ है। सर इसका तरीका यही होगा, मैं पहले बस इस पार्ट को आपके लिए सॉल्व करना चाह रहा हूँ। फोर एक्स माइनस वन की पावर वन बाई थ्री, गौर से सुनिएगा, मैं बस इस पार्ट को आपसे डील करवाना चाह रहा हूँ। फोर एक्स माइनस वन की power one by three. If I were to take let's say four common, है ना, अगर मैंने फोर कॉमन लिया तो अगर फोर ओवरऑल कॉमन ले लिया है तो ये क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना।
वैसे अगर फोर कॉमन ना भी लो तो एज इट इज़ दिख रहा है फोर एक्स माइनस वन, इसमें मतलब एक्स जब जीरो को ही अप्रोच कर रहा है तो फोर एक्स आपका टेक्निकली बहुत छोटी सी ही वैल्यू है, तो इसको ऐसे ना भी सोचो तो मेरे ख्याल से जाहिर सी बात है दिख रहा है, मतलब इसको अननेसेसरीली मत कॉम्प्लिकेट करो। मेरा कहना है इसे ऐसे ही रहने दो। मुझे लगा था कि इसको छोटा बनाने से बात बनेगी, पर वो ऑलरेडी छोटा है, मतलब उसमें कुछ नहीं जा रहा है। ध्यान से समझना जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ वो ये, मैं इसे वही one plus x to the power n form, जिसे मैं वन प्लस एन एक्स से रिप्लेस कर सकता हूँ जैसा बनाना चाह रहा था, पर वो ऑलरेडी बना हुआ है, क्योंकि देखो ना यह है वन, अब प्लस की जगह क्या है माइनस, मतलब अगर आपको ये ठीक नहीं लग रहा है तो इसमें से एक नेगेटिव साइन कॉमन ले लो, तो ये क्या बन जाएगा वन माइनस फोर एक्स, और पावर आपकी वन बाई थ्री है तो ये वन बाई थ्री रहेगी। क्यूब रूट है, I hope you are realising, और क्यूब रूट में नेगेटिव साइन आपका बाहर नेगेटिव ही आता है, है ना, प्लस ऑफकोर्स कितना ए प्लस बी एक्स, और जो डिनोमिनेटर में है वो तो ऑलरेडी आपका एक्स है ही, और लिमिट आपकी जो लग रही है वो क्या लग रही है, एक्स अप्रोचेस जीरो। थॉट क्या है, आइडिया क्या है, आप समझो इस वन को हटाओ, आप इसे देखो, जब एक्स जीरो को अप्रोच कर रहा है तो आपका माइनस फोर एक्स भी एक सिग्निफिकेंटली काफ़ी छोटी वैल्यू होगी। तो can I rewrite this part as, ध्यान से देखिएगा, माइनस साइन ऑलरेडी है, इसे मैं लिख रहा हूँ वन, कितना माइनस फोर एक्स को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई किया तो कितना minus four by three times x. Do you all realise ऐसा क्यों किया और कारण क्या रहा ऐसा करने का? और आई होप अब आपको दिखेगा कि चीज़ें किस तरफ जाएंगी और हम उन्हें कैसे वर्कआउट करेंगे। ऑफकोर्स लिमिट जो है आपकी क्या है, एक्स अप्रोचेस जीरो। कोई परेशानी तो नहीं है इस बात से। अब अगर मैं चीज़ों को रीराइट करूँ, दोबारा लिखूँ, तो देखो भाई सर ये वाली टर्म और ये वाली टर्म को एक साथ कंसिडर करते हैं, ध्यान से देखिएगा, माइनस माइनस प्लस, तो मुझे दिखेगा b x plus four by three times x, x को कॉमन लिया तो मुझे क्या दिखेगा b plus four by three times of course कितना x. Do you all agree with that? आगे अगर मैं बढ़ता हूँ तो ये है कांस्टेंट टर्म ए और ये है वन, तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये आपका हो जाने वाला है ए माइनस वन, ये आपका एक और टर्म बच रहा है, और डिनोमिनेटर को अगर आप गौर से देखें तो ये दे रहा है आपको एक्स। अब मैं आपसे कहूँगा कि थोड़ा सा गौर से देखो, क्या आपको कुछ नज़र आ रहा है? अगर ये वैल्यू मुझे कोई कहे वन बाई थ्री के इक्वल है तो ये वैल्यू वन बाई थ्री के इक्वल कब हो सकती है, बस इतना सोचकर आप मुझे बताओ। सर दोनों में अगर ये एक्स ज़ीरो को अप्रोच करे तो आप समझो बात को, ये कैसी फॉर्म बन जाएगी, यहाँ ज़ीरो रखा तो zero plus something significant upon zero, आप समझ रहे हो, ये तो इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, पर इसने क्या कहा कि ये किसे अप्रोच कर रहा है, वन बाई थ्री को। अब अगर ये वन बाई थ्री को अप्रोच कर रहा है तो ये सिनेरियो कब क्रिएट हो सकता है, सिनेरियो कब बन सकता है, तो मैं कहूँगा जो एक्स का आपका कोफिशिएंट है जो कि क्या है भाई, जो कि आपका b plus four by three, अगर ये जो b plus four by three है, मैं कहूँ इसे अगर आप ज़ीरो ना बनाते हुए आपका ये जो ए माइनस वन है, आपको रियलाइज हो रहा है अगर मैंने इसे ज़ीरो बना दिया तो, तो और प्रॉब्लम हो जाएगी कि ये पूरा ज़ीरो, तब भी आपके पास ये डिनोमिनेटर में ज़ीरो रहा ना। लेकिन एक स्कोप है, कैसे कि सर ये x और x हट जाएं, ये x और x कैंसिल हो जाएं, उसको करने का तरीका क्या हुआ कि यहाँ पर a माइनस वन नहीं होता। आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन करो, अगर ये a माइनस वन नहीं होता तो x से x कैंसिल हो जाता, तो मेरा b plus four by three शायद वन बाई थ्री की तरफ आ जाता, और यही एकमात्र रास्ता मुझे दिख रहा है, क्योंकि अगर मैंने इसे ज़ीरो किया, दोनों तरीके हमने एक्सप्लोर किए, अगर इसे ज़ीरो किया तो तो बात वही है, something significant upon zero infinity, तो तो बात बन नहीं रही है, है ना।
क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हो? तो तरीका यही दिमाग में आ रहा है सर, इसे नहीं हम इसे ज़ीरो करेंगे। और क्यों, ये बात आपको क्लियर हो रही होगी। और ये एक्सप्रेशन किसके इक्वल है, वन बाई थ्री के। तो ये कोई ना कोई सिग्निफिकेंट वैल्यू तब ही कैरी करेगा जब आपका ए माइनस वन क्या हो जाए, जब आपका ए माइनस वन ज़ीरो हो जाए। और अगर ए माइनस वन को ज़ीरो रखा, ए माइनस वन को ज़ीरो रखा, तो यहाँ से पहले तो ये ख्याल आ रहा है कि ए जो है आपका क्या है, वन। तो पहले तो ये बात तो स्ट्राइक कर गई है कि ए जो है आपका वन है, इसे हम अपने पास रखेंगे। अब अगर ये ज़ीरो हुआ तो गौर से सुनना, x से x कैंसिल, तो बचा क्या, b plus four by three, उसमें कोई वेरिएबल है नहीं, तो b plus four by three आपके वन बाई थ्री के इक्वल हो गया, क्योंकि लिमिट जब सॉल्व की तो वो हमारे अकॉर्डिंग कितनी आई, वो आती है b plus four by three, but उनके अकॉर्डिंग वो कितनी है, उनके अकॉर्डिंग वो है वन बाई थ्री। और अगर मैंने ये वैल्यू पास की तो b कितना आता है, one by three minus four by three, that's minus three by three, यानी कितना, माइनस वन। यानी हमने क्रैक किया कि b आपका आता है माइनस वन और ये आपका कितना आता है वन। आई होप आप सब इस बात से सहमत हो कि आपने a और b की वैल्यू कैसे निकाली। हमने दोनों पॉसिबिलिटीज़ पर बात की कि सर जब आपका a माइनस वन को हमने ज़ीरो बनाया तब क्या, और जब आपने b plus four by three को ज़ीरो बनाया तब क्या। क्या दोनों केसेस स्पष्ट तौर पर समझ आए हैं? यहाँ तक कोई डाउट? चलो यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या निकल कर आता है, ये आज का आपका पहला असाइनमेंट क्वेश्चन है। देख लीजिए ध्यान से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप ही को इसे अटेम्प्ट करना है और आप ही को इसे सोचना है कि चीज़ें कैसे वर्कआउट होंगी। अभी तक जितने भी सारे कंसेप्ट हमने पढ़े हैं उन्हीं पर ये बेस्ड क्वेश्चन है, चाहे वो आपके you know कोई ना कोई वैल्यू कॉमन लेने पर हो, फैक्टराइजेशन पर हो या रैशनलाइजेशन पर हो, जो भी तरीका आपको स्ट्राइक करें यहाँ पर, जिस भी तरीके से आप सोच पाएँ इसे आप वर्कआउट करिए। यह आज का आपका पहला assignment question. Next assignment question, ज़रा एक्सप्रेशन आइडेंटिफाई करिए कि अगर मैंने डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन यूज़ किया, मतलब x की वैल्यू पाई बाय फोर यूज़ की, तो ये किस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। और अगर कुछ क्लिक ना करे तो मैं ट्रिगो के बेसिक फॉर्मूले यूज़ ना भी करना चाहूँ तो हम एक बात तो हमेशा जानते हैं कि हमें एक फॉर्मूला पता है कि अगर ये by the way I hope आप सिर्फ एक ही केस में अप्लाई करेंगे जब या तो वो ज़ीरो बाय ज़ीरो या फिर इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म हो, है ना। उसके अलावा आप कहीं और इसे अप्लाई नहीं करेंगे। तो बस रश में मत रहिएगा कि मैं फटाफट लॉपिटल रूल अप्लाई कर दूँ और आंसर ले आऊँ। उसके लिए पहले ये चेक करना सब्सटीट्यूशन यूज़ करके, जैसा भी आपको ठीक लगे, या तो ट्रिगो के फॉर्मूले लगाइए, फैक्टराइज कर लीजिए, जो भी आप कर पाएँ, और इस तरीके से इस क्वेश्चन को सोचिए, है ना। नेक्स्ट असाइनमेंट क्वेश्चन ये रहा, जिसमें मेरे ख्याल से अगर आप रैशनलाइजेशन के थ्रू सोचें तो शायद बात बनती हुई नज़र आ रही होगी, क्योंकि आपको भी दिख रहा है सर सीधा सीधा रैशनलाइजेशन पर जाहिर सा एक सिंपल सा क्वेश्चन है। आई होप आपने स्क्रीनशॉट लिया। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये आपका आज का अगला असाइनमेंट क्वेश्चन है। मेरे ख्याल से मुझे कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, कुछ चीज़ें आप रख कर देखिए, आपको स्ट्राइक करेगा कि ये किस फॉर्म में जा रहा है और इसे कैसे सोचना है। अगर ये zero by zero infinity by infinity बने तो, तो आप लॉपिटल भी लगाइए और बेहिचक नहीं संकोच लगाइए, उससे भी बहुत जल्दी आपके आंसर्स आएंगे।
आई थिंक ये भी आपका एक रैशनलाइजेशन जैसे थॉट पर एक बेस्ड क्वेश्चन है, जहाँ पर कुछ चीज़ें अगर सोची जाएँ तो बात बन सकती है। और फिर अगर वो कॉमन लेने वाला पार्ट आया तो हम इन्फिनिटी को जब भी अप्रोच कर रहे हैं तो हम इन्फिनिटी को ज़ीरो में, मतलब डिनोमिनेटर में लाना चाहेंगे ताकि वो वन अपॉन इन्फिनिटी ज़ीरो में कन्वर्ट हो। और ये पूरी कहानी, पूरी प्रोसेस आपको पता है कि कैसे सोची जानी है, तो मैं ज़्यादा हिंट नहीं दे रहा हूँ वरना वो पूरा क्वेश्चन ही सॉल्व हो जाएगा। तो आप ज़रूर ट्राई करें, आपको क्लैरिटी मिलती चली जाएगी। अगला असाइनमेंट क्वेश्चन वापस से वही, थोड़ा रैशनलाइजेशन, थोड़ा कॉमन लेकर चीज़ें सोचें, या सीधे कॉमन भी अगर आप ले लें डायरेक्ट तो भी कुछ चीज़ें बनती हुई दिखेंगी और आप इसे वर्कआउट कर लेंगे। तो ये जब आपकी लिमिट एक्स जो है वो इन्फिनिटी को अप्रोच करे तो किस तरीके से क्वेश्चन सोचना है उस पर ये बेस्ड क्वेश्चन। मेरा कहना है यहाँ पर भी चीज़ें सोची जा सकती हैं, आपको बस इस एक्सप्रेशन को वर्कआउट करना है कि एक्सप्रेशन कैसे बिहेव करेगा और शायद आप बात बना लेंगे कि इस क्वेश्चन को कैसे करना होगा। आई होप आप स्क्रीनशॉट लेते चले जा रहे हैं, आपके असाइनमेंट क्वेश्चन हैं जो आपको सॉल्व करने हैं। Here comes another assignment question. यहाँ पर भी अगर आप सोचें तो अगर आपको लग रहा है कि सर मैं इसमें ना अपना ये बाइनोमियल एक्सपांशन वाला फॉर्मूला लगा कर कर पाऊँ, तो बिल्कुल आप वैसे करिए जैसे आपको ठीक लगे, जो थॉट आपको आए वैसे आप क्वेश्चन ट्राई करिए, है ना। मेरी हिदायत, मेरा सजेशन महज आपको इतना है कि आई होप आप ये बात भली भांति जानते हैं कि हम आपको IIT-JEE Mains, है ना, और जे डबल ई एडवांस्ड मैथमेटिक्स की तैयारी इन लेक्चर्स के ज़रिए करवा रहे हैं। और सबसे खास, सबसे ज़रूरी बात, आप सब ये जानते हैं कि तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। मतलब हम स्ट्रैटेजिकली आपको पढ़ा रहे हैं। स्ट्रैटेजिकली का मतलब यह है कि हमने पूरे सिलेबस को पाँच चंक्स में डिवाइड किया। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो हम कवर कर चुके हैं, अब हम कैलकुलस कर रहे हैं, इसके बाद vectors in three dimensional geometry and then algebra और आखिर में ट्रिग्नोमेट्री। और बेशक हमने सारे चैप्टर, हर एक कंसेप्ट को पढ़ा, उन्हें एग्जाम्पल से कंसोलिडेट किया, असाइनमेंट क्वेश्चंस आपको दिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो, एंड then finally हर चैप्टर को कल्मिनेट किया उससे पूछे गए जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ। इस तरीके से एक मजबूत तैयारी आपकी हमने करवाई। इसमें क्या चल रहा है भाई, हम जे डबल ई एडवांस के जब क्वेश्चंस करते हैं तो हम हर कैटेगरी के क्वेश्चंस करवाते हैं, चाहे वो सिंगल करेक्ट हो, मल्टीपल करेक्ट हो, न्यूमेरिकल आंसर टाइप हो, मैट्रिक्स मैच टाइप हो या लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन हो। हर तरीके की चीज़ें हम कैटर करते हैं, हर तरीके की चीज़ को हम सीखते, समझते और सोचते हैं। इसके साथ एक और ख़ास बात निकल कर आती है कि आई होप आप ये बात जानते हैं कि हमने कोऑर्डिनेट में Cartesian system, straight lines, circle, parabola, ellipse, hyperbola सब कुछ कवर किया। कैलकुलस में हम limit, continuity, differentiability, relations and functions, integration, differentiation, हर एक तरीके की चीज़, area under the curve, differential equations cover करेंगे। वैक्टर्स इन थ्री डी आपका सॉर्टेड है। इसके बाद एल्जेब्रा में सारे सिंगल आपके जो इंडिविजुअल टॉपिक्स हैं, logarithm, quadratic, complex, binomial, PNC, probability, you see, ये हर एक चीज़ हम कवर करेंगे और आखिर में ट्रिग्नोमेट्री के साथ आपकी तैयारी कंक्लूड करेंगे।
आई होप आप ये बात कभी नहीं भूलते हैं कि हम एक 100% free of cost quality online education platform है किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.